ओके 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 भाई आपकी बात सुन ली गई है। आप सब लोग इतने ज्यादा कमेंट्स कर रहे थे कि भाई Realme and Oppo device के लिए themes की वीडियो लेकर के आइए। तो आज की इस वीडियो में नवंबर मंथ की टॉप फाइव themes के बारे में बात करेंगे जो आप लोगों को Official Theme Store के ऊपर अवेलेबल देखने को मिलती हैं। और इन themes के अंदर आप लोगों को कस्टमाइजेशन भी काफी ज्यादा देखने को मिलेंगी और कुछ themes Android 12 को भी सपोर्ट करेंगी, यानी कि Android 12 के जो लुक है, जो फीचर है, वो आप लोग Android 11 में ही यूज कर सकते हो। इसी के साथ इन सभी themes को आप लोग फ्री में यूज कर पाओगे, तो वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होगी। इस टाइप की वीडियो अगर आप लोगों को फ्यूचर में और चाहिए तो नीचे आप लोगों को लाल कलर का बटन देखने को मिलेगा, सब्सक्राइब कर लेना। इसी के साथ बेल आइकन को आप लोग और पे प्रेस कर सकते हो। सो let's begin.
अब दोस्तों themes के बारे में बात करने से पहले आप लोग मेरे थीम स्टोर का वर्जन एक बार चेकआउट कर लें। आप लोगों को वर्जन देखने को मिलता है 8.2.0 जो कि बिल्कुल लेटेस्ट है। आप लोग भी अपने थीम स्टोर को इस वर्जन के ऊपर अपडेट कर लेना, नहीं तो आप लोग बाद में बोलते हो भाई हमें जो themes आप लोगों ने बताई वो Official Theme Store के ऊपर देखने को नहीं मिलती। अब दोस्तों बात की जाए सबसे पहली theme के बारे में, तो वो theme आप लोगों को Official Theme Store के ऊपर लाइट कलर मैटी के नाम से देखने को मिलेगी। लेकिन ये theme पेड है, लेकिन आपको टेंशन लेने की बात नहीं है, आप लोग इसको फ्री में यूज कर सकते हो। नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने वीडियो का लिंक दे दिया है, तो सिंपली आप लोगों ने ट्रायल के ऊपर क्लिक करना है। जैसे आप लोग क्लिक करोगे प्रोसेसिंग होगी और थोड़े ही टाइम में ये theme आपके डिवाइस में अप्लाई हो जाएगी। वेल, सबसे पहले अगर आप लोग इसकी होम स्क्रीन की लुक देखें तो कुछ इस टाइप की लुक जो है वो आप लोगों को देखने को मिलेगी। इसी के साथ अगर आप लोग इस theme के आइकन पैक्स देखें तो नए डिजाइन वाले आइकन पैक्स देखने को मिलते हैं, लेकिन मुझे इतने खास इसके आइकन पैक्स जो हैं वो देखने को नहीं मिले। इसी के साथ इस theme में आप लोगों का जो नोटिफिकेशन पैनल है वो भी चेंज नहीं होता, क्योंकि ये theme आप लोगों को नॉर्मल theme देखने को मिलती है, कोई भी ऑफिशियल या यूनिवर्सल theme देखने को नहीं मिलती। इसी के साथ बात करें लॉक स्क्रीन की, तो इस theme में कुछ इस टाइप की कस्टमाइजेबल लॉक स्क्रीन आपको देखने को मिलेगी। अगर आप लोग लॉक स्क्रीन के ऊपर आइकन पैक्स देखें तो सभी आइकन पैक्स काफी अच्छे तरीके से एडजस्टेबल हैं और फिंगरप्रिंट भी काफी अच्छे तरीके से इस theme के ऊपर वर्क कर रहा है। तो आप लोग जाकर के इस theme को डाउनलोड कर सकते हो। Official Theme Store के ऊपर आप लोगों को ये जो theme है देखने को मिल जाएगी। दोस्तों अगली theme की बात करें तो वो theme आपको देखने को मिलती है ऑक्सीजन ओएस प्लस, और ये theme भी आप लोगों को Official Theme Store के ऊपर अवेलेबल देखने को मिल जाएगी। लेकिन ये theme पेड है, फ्री में आप लोग इसको यूज कर सकते हो। नीचे डिस्क्रिप्शन में आप लोगों को जो ट्रिक है वो आपके साथ शेयर कर दिया है, तो सिंपली आप लोगों ने इसको डाउनलोड करना है। डाउनलोड करने के बाद आप लोग इसको फ्री ट्रायल के ऊपर यूज कीजिए। थोड़ा सा टाइम लगेगा, प्रोसेसिंग होगी, आपके डिवाइस में theme अप्लाई हो जाएगी। तो सबसे पहले अगर आप लोग इसके आइकन पैक्स देखें तो पूरे के पूरे जो वन प्लस के आइकन पैक्स हैं वो आप लोगों को देखने को मिल जाते हैं और काफी अट्रैक्टिव भी लग रहे हैं। इसी के साथ अगर आप लोग वन प्लस का क्लॉक विजिट देखें इस theme के ऊपर तो भाई बहुत ही अच्छा ये आपको क्लॉक का विजिट देखने को मिल रहा है और जो वॉलपेपर है वो भी काफी मस्त आप लोगों को इस theme के अंदर देखने को मिलेगा।
इसी के साथ बात करें नोटिफिकेशन पैनल की, तो इस थीम में आप लोगों का नोटिफिकेशन पैनल चेंज नहीं होता क्योंकि नॉर्मल थीम है, कोई भी यूनिवर्सल थीम नहीं है। इसी के साथ बात करें लॉक स्क्रीन की, तो इस थीम के अंदर कुछ इस टाइप की लॉक स्क्रीन देखने को मिलेगी, जहां पर लॉक स्क्रीन के ऊपर भी आप लोगों को वन प्लस का जो क्लॉक विजिट है वो देखने को मिल जाएगा। तो आप लोग इस थीम को फ्री में जाकर के यूज कर सकते हो। आप लोगों को ये थीम ऑफिशियल थीम स्टोर के ऊपर अवेलेबल देखने को मिल जाएगी। अब दोस्तों बात की जाए अगली थीम के बारे में, तो इस थीम का नाम देखने को मिलेगा योंग ओएस और ये थीम ऑफिशियल थीम स्टोर के ऊपर आप लोगों को अवेलेबल देखने को मिलेगी। इसी के साथ आप लोगों को ये थीम पेड देखने को मिलती है। अगर आप लोग इसको परमानेंट फ्री में यूज करना चाहते हो तो आप लोग इसको आज या कल डाउनलोड कर लीजिए और आप लोगों को ये थीम परमानेंट के लिए फ्री में देखने को मिल जाएगी। जैसे आप लोग यहाँ पर देख रहे हो, सिंपली आप लोगों ने इसको डाउनलोड करना है, अप्लाई के ऊपर क्लिक करोगे, थोड़ा सा टाइम लगेगा, अप्लाइंग प्रोसेस होगी और ये थीम आपके डिवाइस में अप्लाई हो जाएगी। वेल, इस थीम के आइकन पैक्स आप लोगों को कुछ इस टाइप के देखने को मिलेंगे जो बिल्कुल नए हैं और इस टाइप के आइकन पैक्स आपको किसी भी और थीम में देखने को नहीं मिलते। वन प्लस का क्लॉक विजिट काफी पसंद मुझे इस थीम के ऊपर आया और काफी अट्रैक्टिव लुक प्रोवाइड करवा रहा है। इसी के साथ इस थीम में आप लोगों का नोटिफिकेशन पैनल चेंज नहीं होता क्योंकि ये आपको नॉर्मल थीम देखने को मिलती है, कोई भी यूनिवर्सल थीम देखने को नहीं मिलती। इसी के साथ बात करें इस थीम के फीचर्स के बारे में जो आप लोगों को लॉक स्क्रीन के ऊपर देखने को मिलेंगे। वह सबसे पहले कुछ इस टाइप की लॉक स्क्रीन देखने को मिलेगी। क्लॉक मुझे काफी पसंद आई। अगर आप लोग राइट स्वाइप करोगे तो कुछ इस टाइप के विजिट्स आप लोगों को देखने को मिल जाएंगे। आप लोग स्वाइप डाउन करोगे तो कुछ इस टाइप के जो आपका टॉगल्स है वो आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आप लोगों को बहुत सारे फीचर्स देखने को मिल जाते हैं। खास फीचर मुझे ये लगा जहां पर भी टच करोगे फाइनली आपकी स्क्रीन जो है ब्रोकन हो जाएगी। यह फीचर मुझे काफी पसंद आया। अगर आप लोग भी इन फीचर्स को यूज करना चाहते हो तो इस थीम को जाकर के एक बार से जरूर से डाउनलोड कर लेना। इसी के साथ इस थीम में आपको और फीचर देखने को मिल जाते हैं। आपको ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पर आप लोगों को इस थीम का जो बैटरी का आइकन स्टाइल है चार्ज करने का, उसको भी आप लोग चेंज कर सकते हो। जिस टाइप का आपको चाहिए वो आप लोग अपने हिसाब से रख सकते हो। लॉक स्क्रीन का स्टाइल आपको किस तरीके से चाहिए ये भी आप लोग अपने हिसाब से सेट कर सकते हो। तो ये सभी फीचर्स आप लोगों को इस थीम में देखने को मिल जाएंगे और ये थीम ऑफिशियल थीम स्टोर के ऊपर योंग ओएस के नाम से आपको देखने को मिल जाएगी। दोस्तों बात की जाए अगली थीम के बारे में तो इस थीम का नाम देखने को मिलेगा ड्रीम शेप और ये थीम भी ऑफिशियल थीम स्टोर के ऊपर आपको अवेलेबल देखने को मिल जाएगी। सिंपली आप लोगों ने इसको डाउनलोड करना है, अप्लाई के ऊपर क्लिक कीजिए, थोड़ा सा टाइम लगेगा, ये थीम आपके डिवाइस में अप्लाई हो जाएगी। और कुछ इस टाइप की लुक देखने को मिलेगी होम स्क्रीन की। सबसे पहले अगर आप लोग आइकन पैक्स देखिए, आइकन पैक्स का डिजाइन तो काफी मस्त है, लेकिन जो साइज है मुझे बहुत ही छोटा देखने को मिला और मुझे पसंद भी देखने को नहीं लगा। इसी के साथ बात करें इस थीम के और फीचर्स के बारे में तो वन प्लस का क्लॉक विजिट काफी अच्छे तरीके से इस थीम के ऊपर एडजस्ट हो चुका है और देखने में भी काफी बढ़िया लग रहा है। इसी के साथ बात करें नोटिफिकेशन पैनल की तो इस थीम में नोटिफिकेशन पैनल चेंज नहीं होता क्योंकि नॉर्मल थीम देखने को मिलती है, कोई भी यूनिवर्सल थीम आपको देखने को नहीं मिलती। लॉक स्क्रीन की बात करें तो इसमें आपको लॉक स्क्रीन कुछ इस टाइप की देखने को मिलेगी, जहां पर क्लॉक का विजिट मुझे काफी पसंद आया और जो बैटरी का आइकन वो भी मुझे काफी पसंद आया। कितनी बैटरी आपके डिवाइस में है वो आप लोगों को क्लॉक के नीचे देखने को मिल जाती है। सो इस टाइप से नॉर्मल सी आपको जो थीम है वो देखने को मिलती है और ये थीम भी आप लोगों को ऑफिशियल थीम स्टोर के ऊपर ड्रीम शेप के नाम से देखने को मिल जाएगी। अब दोस्तों बात की जाए अगली थीम के बारे में तो उस थीम का नाम आपको देखने को मिलेगा लाइट इंप्रेशन और ये थीम भी ऑफिशियल थीम स्टोर के ऊपर अवेलेबल देखने को मिल जाएगी। तो सिंपली जाकर के आप लोगों ने इसको डाउनलोड कर लेना। डाउनलोड करने का अप्लाई के ऊपर क्लिक करोगे थोड़ा सा टाइम लगेगा और ये थीम आपके डिवाइस में अप्लाई हो जाएगी। फिर अप्लाई होने के बाद कुछ इस टाइप की लुक देखने को मिलेगी और जो वॉलपेपर है मुझे काफ़ी पसंद आया और जो आइकन पैक्स हैं वो मुझे इस थीम के इतने खास देखने को नहीं लगे। वेल अपनी अपनी हर एक की चॉइस होती है और जो आप लोगों को क्लॉक का विजिट देखने को मिलता है वन प्लस का काफ़ी अच्छे तरीके से इस थीम के ऊपर एडजस्ट हो चुका है। इसी के साथ बात करें इस थीम के नोटिफिकेशन पैनल की तो वो इस थीम में चेंज नहीं होता क्योंकि नॉर्मल थीम है, कोई भी यूनिवर्सल थीम देखने को नहीं मिलती। बात करें फीचर्स के बारे में, लॉक स्क्रीन के बारे में, तो कुछ इस टाइप की लॉक स्क्रीन देखने को मिलेगी। ऊपर आप लोगों को क्लॉक और नीचे फीचर देखने को मिल जाएंगे। जैसे आप लोग नीचे स्वाइप करोगे तीन क्लॉक के स्टाइल आपको देखने को मिल जाते हैं, जो आपको पसंद है आप लोग चूज कर लीजिए। सेकंड नंबर के ऊपर जो वॉलपेपर आपको अच्छा लगे वो वॉलपेपर आप लोग यूज कर सकते हैं। थर्ड नंबर के ऊपर आप लोगों को जो फंक्शन है वो देखने को मिल जाते हैं। जो फीचर्स आप लोगों को यूज करना वो आप लोग इस तरीके से यूज कर सकते हो और ये थीम भी आप लोगों को ऑफिशियल थीम स्टोर के ऊपर लाइट इंप्रेशन के नाम से देखने को मिल जाएगी।
अब दोस्तों ये तो बात हो गई थीम के बारे में और कैसे आप लोगों को उनको यूज करना है, कौन-कौन से फीचर्स इन थीम के अंदर देखने को मिलेंगे, सब कुछ मैंने आपके साथ शेयर कर दिया। अब दोस्तों मेन बात आती है थीम्स के डाउनलोडिंग लिंक्स की और Realme and Oppo device की सिस्टम एप्लीकेशन के अपडेट्स के बारे में। तो आप लोगों को नीचे डिस्क्रिप्शन में Realme system app update Telegram group का लिंक देखने को मिलेगा। इस ग्रुप को जाकर के आप लोगों ने ज्वाइन कर लेना है। वेल ये आप लोगों को ऑफिशियल टेलीग्राम ग्रुप देखने को मिलता है Realme का, जहां पर आप लोगों को daily Realme and Oppo device की ऑफिशियल सिस्टम एप्लीकेशन के अपडेट देखने को मिलते हैं। चाहे वो Realme की सिस्टम एप्लीकेशन की अपडेट हो, चाहे Oppo की, चाहे सिस्टम सेटिंग, चाहे सिस्टम एप्लीकेशन, हर एक अपडेट आपको सबसे पहले इसी टेलीग्राम ग्रुप में देखने को मिलते हैं। और जितने भी टेलीग्राम ग्रुप आपको देखने को मिलते हैं यहीं से एप्लीकेशन को कॉपी करके अपने ग्रुप में शेयर कर देते हैं। तो आपको सबसे पहले अगर ऑफिशियल सिस्टम एप्लीकेशन की अपडेट चाहिए तो जाकर के इस टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लेना, लिंक आप लोगों को नीचे डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगा। सो फाइनली दोस्तों इतना ही इस वीडियो में, मैं मिलूंगा आप लोगों को अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।